नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग? आशा करती हूँ जो जहाँ पर ही हो, वहाँ से ही अपने अपने कर्तव्य को सत्यता और प्यार के साथ निभाने की जी तोड़ कोशिश कर रहे हो और हम सारे अपने अपने इस कोशिश में सफल रहेंगे, यही प्रार्थना के साथ आइए आज शुरू करते हैं केनोपनिषद के चतुर्थ अध्याय की तीसरी मंत्र। तो हम ये उपनिषद उपनिषद अखंड संस्करण हरफ प्रकाशनी से प्रकाशित इस किताब से पढ़ रहे हैं। इस किताब के अनुवादक और संपादना किए हैं अतुल चंद्र सेन, सीतानाथ तत्वभूषण और महेश चंद्र घोष महाशय। तो जैसे हर कोई उपनिषद पढ़ने से पहले मन को स्थिर करने की ज़रूरत होती है, वैसे ही वो स्थिर करने के लिए हम शांति पाठ करते हैं। आइए शुरू करते हैं शांति पाठ से Keno Upanishad की पाठ। ओम आप्यायन्तु ममांगानि वाक्प्राणचक्षुः श्रोत्रमथो बलमिन्द्रियाणि च सर्वाणि सर्वं ब्रह्मोपनिषदम्। मा अहं ब्रह्म निराकुर्यां मा मा ब्रह्म निराकरत् अनिराकरणमस्तु अनिराकरणं मे अस्तु तदात्मनि निरते ज उपनिषत्सु धर्मास्ते मयि सन्तु ते मयि सन्तु। ॐ शान्तिः ॐ शान्तिः ॐ शान्तिः। हम परम ब्रह्म के निकट एक ही निवेदन लेके आज आए हैं कि वो ये जो शरीर दिए हैं, जो हमारे लिए एक साधन यंत्र है, उसके हर इंद्रिय परिपोषक हो, परिपुष्ट हो और उपनिषद में वर्णित सब कुछ ब्रह्म है। इसीलिए हमारे मन में ऐसा कभी कोई भ्रम उत्पन्न ना हो कि हम उनसे पृथक हैं या ब्रह्म हमें परित्यागे हैं। उपनिषद में वर्णित हर वो कर्म जो धर्म है, वो हमारे जीवन में उनकी कृपा से धीरे धीरे प्रकाशमान हो और इस साधना में अगर आध्यात्मिक, आधिभौतिक या आधिदैविक किसी भी प्रकार का अगर कोई बाधा उत्पन्न हो तो उनकी कृपा से ही उसका शमन हो। इसी प्रार्थना के साथ आइए शुरू करते हैं Keno Upanishad की पाठ। उपनिषद, Keno Upanishad ये जो उपनिषद है ये चार खंडों में विभक्त है। पहला खंड हमें ब्रह्म से परिचित करवाती है और जहाँ पर ये कहा जाता है कि उनकी स्वरूप क्या है, वो हर किसी चीज़ की परम कारण है, वो ही कारण है, वो ही आदि है और वो ही गंतव्य है। लेकिन उनके लिए, उनके द्वारा ही, उनके कारण से ही हम, हमारे सारे इंद्रिय सब कुछ समझ पाता है, सब कुछ विश्लेषण करने की क्षमता रखती है, लेकिन फिर भी हम उस इंद्रिय से, उन इंद्रियों से उनको हम समझ नहीं पाते। लेकिन जिस किसी भी चीज़ में आत्मा की प्रकाश हो, वो चाहे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हो, वो ही ब्रह्म है। इसके अतिरिक्त और कुछ भी ब्रह्म नहीं है।
तो ये तो हुआ ब्रह्म के स्वरूप के स्वरूप को बताने वाली ज्ञान, लेकिन कितना उपलब्धि कर पाए हैं वो जानने के लिए गुरु, जानने के लिए तो गुरु की ज़रूरत होती है। गुरु कहती हैं, कहते हैं कि भाई देख लो, समझ लो कितना दूर जाने हो, और उनके उस परीक्षा, आत्म परीक्षा से, आत्म मंथन से हमें पता चलता है कि भाई जब ये उपलब्धि सच में हो जाए, हम अभी जान रहे हैं, जहाँ तक हम पढ़ रहे हैं वो तो हम सिर्फ जान रहे हैं कि हम जानते हैं ये जैसा सत्य नहीं होगा, वैसे ही हम ब्रह्म को नहीं जानते ये भी सत्य नहीं होंगे। ये जब उपलब्धि हो जाएगी तब शायद हम, तब शायद क्षमता कुछ बोलने, बोलने की स्थिति में भी नहीं रहेगी। तो जब ये उपलब्धि हो जाता है तभी हमारी पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो जाती है, मतलब ज्ञान अनंत है। और इसी जीवन में, इस शरीर में ही, ये शरीर जो मिला है इस यंत्र के साधन से ही हमें वो साधना करके ब्रह्म तक पहुंचना है। और इस त्रिमात्रिक अस्तित्व में ब्रह्म के स्वरूप को समझाने के लिए एक कहानी की अवतारणा की गई है तृतीय खंड में, जहाँ पर देवासुर संग्राम में जो विजय लाभ हुआ है उस विजय को देवता लोग अपना विजय, अपने शक्ति से वो विजय लाभ की है, किए हैं, ये सोच रहे हैं। जब अब ब्रह्म तो परम गुरु हैं, वो असुरों को, वो असुरों को जैसे देवता रूप से सद सदमार्ग दिखाते हैं, वैसे ही देवताओं को भी यक्ष रूप में सदमार्ग दिखाने के लिए आविर्भूत हुए और देवताओं के अंदर जानने की इच्छा प्रकट हुई, श्रद्धा शुरू, श्रद्धा की सूचना हुई, अंकुरोद्गम हुई, लेकिन फिर भी अग्नि वायु वो समझ नहीं पाए। फिर इंद्र जब गए, सिर्फ जानने के लिए गए, लेकिन मन शुद्ध नहीं हुआ था, तो इसीलिए ब्रह्म उनके तो दर्प चूर्ण नहीं किए, लेकिन वो उनके सामने से अदृश्य हो गए। और तब ब्रह्म ज्ञान यानी उमा की आविर्भाव हुई। और उमा को हमारे जो इंद्र हैं, देवराज इंद्र हैं, हम जिनको देवराज बोलते हैं, इंद्र जाके पूछे कि वो कौन थे। ये जो जानने की इच्छा है, इसीलिए उनको ये जवाब भी मिला। तो वो क्या जवाब है, वो जवाब हम जान जान पाएंगे चतुर्थ खंड से। सा ब्रह्मेति होवाच ब्रह्म न वा एतद्विजय महीयदमीति ततहैव विदाञ्चकार ब्रह्मेति। तस्माद् एते देवा अतितरामि बान्यान् देवान् जदग्निर्वायुरिन्द्रः ते हेनन्नेदिष्ठं पस्पृशुस्ते हेनत् प्रथम विदांचकार ब्रह्मेति। अर्थात इन दोनों श्लोकों में ये कहा जा रहा है कि जहां तक इंद्र ने पूछा कि वो कौन है, उमा उनको जवाब दी ये ब्रह्म है और इनके ही विजय को तुम लोग अपने मतलब अपना महिमा है, ये अपना महिमा है, अपना ऊर्जा ऊर्जा से तुम लोग विजय लाभ किए हो, ये सोच रहे हो। तो उनके कहने से ही इंद्र को पता, पता चला कि वो ब्रह्म है, वो यक्ष मूर्ति ब्रह्म है। अग्नि, वायु और इंद्र ब्रह्म के निकट गए थे, उनको वो स्पर्श किए थे, उनसे वो वार्तालाप किए थे। स्पर्श बोले तो छूना नॉर्मल वाला नहीं, यहाँ पर उनके साथ वो इंटरेक्ट किए थे और पहले ये तीनों किए थे, इसीलिए ये बाकी देवताओं से उनके ऐश्वर्य गुण से मतलब उनसे ज्यादा वो लोग उत्कृष्टता लाभ किए। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर क्या हुआ? तस्मात् इंद्र अतितरामिबान्यान देवान स हेन्नन्ने दिष्ठं पस्पर्श हेनं प्रथम विदांचकार ब्रह्मेति। अर्थात इंद्र लेकिन इन दोनों से भी ज्यादा उनको जाने थे, क्योंकि वायु बोलिए या अग्नि बोलिए, वो लोग प्रत्यक्ष रूप से उन, उनको जान के नहीं आए थे, इंद्र जान के आए थे। भले वो उमा से उनको वो ब्रह्म ज्ञान लाभ हुआ, लेकिन फिर भी वो जान पाए। इसीलिए वे बाकी सारे देवताओं के भी उत्कर्ष को अतिक्रम कर गए, इसलिए वो देवराज कहला रहे हैं, है ना। अब इसी श्लोक के साथ वो जो आख्यान हम तृतीय अध्याय से शुरू किए थे, देवासुर संग्राम के साथ जो शुरू हुआ था, तो वो यहाँ तक ही खत्म होता है। लेकिन ये जो कहानी है, इसका मूल उद्देश्य क्या है? इस कहानी के मूल उद्देश्य है हम लोगों को ये समझाना कि हमारे अंदर ऐसे देवासुर संग्राम होता रहता है। हम कभी आसुरिक प्रवृत्तियों को जीत लेते हैं दैवी प्रवृत्तियों से, और तब समझ ले, सोचते रहते हैं कि भाई हमने जीत लिया, लेकिन सही मायने में हमने कुछ नहीं किया, ब्रह्म ने जीता। हम त्रिमात्रिक इस अस्तित्व में जब ये समझ लेते हैं कि अच्छा हमने तो जीत लाभ कर लिया, मतलब हम अहंकार के वशीभूत हो गए, मतलब फिर से एक आसुरी आसुरी एक प्रवृत्ति के चंगुल में फंस गए, तो उससे हमें निकलना अगर है तो तब हम, हमारी ये जो सीमित शक्ति है उसको असीम में अगर हम रूपांतरित कर दें तो हम जो भी कर रहे हैं, हम नहीं, हमसे करवाया जा रहा है, ये सोच सकते हैं। जैसे जो जिस स्टेज में है अभी उपलब्धि के, या अगर हम ऐसे सोचे कि ब्रह्म कर रहे हैं, ये अस्तित्व है उनका, तो इनफाइनाइट डायमेंशन में अस्तित्व है, उस इनफाइनाइट डायमेंशन का एक थ्री डायमेंशनल अस्तित्व मैं हूँ, या ये अस्तित्व है, इस अस्तित्व का भी एक काम है, वो वो कर रहा है। जहाँ तक हम ऐसे सोच लेते हैं, जहाँ तक हम इम्पार्शियल हो जाते हैं, जहाँ तक हम ये भूल जाते हैं कि वो मैं ये, हम ये जब भूल जाते हैं तो तब हम अगर गलती भी करने जाते हैं तो तब भी वो परम गुरु माँ के रूप में, पिता के रूप में, गुरु के रूप में, किसी भी रूप में आपको सही मार्ग दिखाते रहेंगे और आप सही रास्ते में चलोगे। वो कितना भी कठिन हो, कितना भी दुख आए। तो आज के लिए यहाँ तक ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे अगले हफ़्ते। हाँ, अभी इस आ, कुछ दिनों तक कुछ गड़बड़ हो रही है। ये शनिवार को आना था, आज मैं सोमवार को इसको रिकॉर्ड कर रही हूँ आप लोगों के लिए। आशा करूँगी कि आप Shamayita के, Shamayita के साथ, Shamayita r Rupkotha के साथ रहोगे और प्रार्थना में रहोगे, है ना। शुभमस्तु।